शुरुआत में हमें कहानी का मेन कैरेक्टर दिखाया जाता है जिसका नाम ORION होता है और ORION पेड़ के नीचे बैठी इस लड़की के पास जा रहा होता है। तभी ORION अपना रास्ता चेंज करके यहाँ पर आकर बैठ जाता है, क्योंकि ORION दुनिया की हर एक चीज से Darta है। ORION हर अच्छी चीज में एक बुरी चीज जरूर ढूंढ लेता है। ORION रिजेक्शन से, बेइज्जती से और मजाक उड़ाने से बहुत ज्यादा Darta है, इसलिए वह उस पेड़ के नीचे बैठी लड़की के पास नहीं गया, क्योंकि उसे अपने आप में लग रहा था कि कहीं वह लड़की उसे रिजेक्ट ना कर दे। ORION सैंडविच खाते खाते इस लड़की को देख रहा होता है, तभी ये लड़की भी ORION को देख लेती है और ORION ये देखकर बहुत ज्यादा डर जाता है और उसे लगता है अब तो मेरी खैर नहीं। ORION यहाँ से उठकर चला जाता है।
ORION अपने हर एक डर की अपनी स्केच बुक में पेंटिंग बना लेता है और उसका एक डर है कि कहीं वो फ्लश करते वक्त पूरे स्कूल को ही नहीं बहा दे। और ORION को रिची पनीची से भी डर लगता है, जो कि स्कूल के सभी बच्चों को परेशान करता रहता है।
और सभी बच्चे स्कूल की तरफ से मंडे को फील्ड ट्रिप पर जा रहे हैं।
ये सुनकर ORION सोचता है फील्ड ट्रिप पर जाते वक्त पक्का बस का एक्सीडेंट हो जाएगा
और सभी बच्चों के साथ में भी मर जाऊंगा। ये सुनकर ORION अपना परमिशन कार्ड स्कूल में जमा नहीं करता है और चुपके से यहाँ से जाने लगता है। और स्कूल के बाहर आते ही शैली ORION से पूछती है क्यों ना ORION अपन दोनों फील्ड ट्रिप पर साथ चले और साथ बैठेंगे और साथ मस्ती भी करेंगे। ये सुनकर ORION डर जाता है क्योंकि वो शैली के साथ जाना भी चाहता है,
उसके साथ मस्ती भी करना चाहता है, लेकिन उसे मरने से डर भी लगता है। तभी शैली की मोम आ जाती है और वो यहाँ से चली जाती है। और फिर ORION भी घर आ जाता है और घर जाकर ORION के मम्मी पापा भी उससे बोलते हैं कि बेटा तुम्हें फील्ड ट्रिप पर जरूर जाना चाहिए, तुम वहाँ पर बहुत मजे करोगे। लेकिन ORION बोलता है कि मुझे डर लगता है, लेकिन उसकी मम्मी उसे समझती है कि बेटा डर तो सबको लगता है, तुम अपने डर पर काबू करना सीखो। और फिर रात हो जाती है और ORION सोने के लिए आ जाता है। ORION मम्मी पापा से बोलता है कि मुझे गेट खुला रखना है, तो उसके मम्मी पापा गेट खुला छोड़कर चले जाते हैं। तभी light बंद हो जाती है। ये देखकर ORION फटाक से उठता है और छोटे छोटे light को उठाकर अपने चारों तरफ लगा लेता है ताकि उसके पास अंधेरा नहीं आ पाए। और ORION को सबसे ज्यादा डर Andhere से लगता है। और तभी यहाँ पर एक जोरदार बिजली गिरती है जिससे यहाँ के सभी बल्ब बुझ जाते हैं। ये देखकर ORION बहुत ही ज्यादा घबरा जाता है, उसे बहुत जोर से डर लगने लगता है और ORION अपनी बैटरी उठाकर कंबल के अंदर छिप जाता है। और ORION बहुत ज्यादा डरने की वजह से गुस्से में आकर Andhere को बुरा भला बोल देता है और बोलता है कि रात के Andhere मुझे छोड़कर चला जाए यहाँ से,
तू बस सभी बच्चों को डराने के लिए आता है। ये सब सुनकर अंधेरा यहाँ पर सच में आ जाता है और अंधेरा यहाँ पर आकर ORION से बोलता है कि तुम हर रात चीखते चिल्लाते रहते हो, मेरे कान के पर्दों को फाड़ दिया है तुमने। तुम हफ्ते के सातों दिन चिल्लाते हो, साल के 365 दिन चिल्लाते हो, तुम इतना क्यों चिल्लाते हो? और मुझसे इतने सारे बच्चे डरते हैं और तुम डरपोक बच्चों में सबसे ज्यादा डरते हो। मेरी डरने वाली लिस्ट में तुम्हारा नाम सबसे ऊपर है। और यार मैंने किसी से नहीं बोला था कि मुझे बच्चों को डराने वाला अंधेरा बना दो।
बच्चे मुझसे डरते हैं तो मुझे बहुत ज्यादा दुख होता है। और फिर अंधेरा ORION का डर दूर करने के लिए ORION को अपनी पीठ पर बिठाकर हवा में उड़ा कर ले जाता है और अंधेरा ऊपर ले जाकर ORION को बहुत ही अच्छे अच्छे नज़ारे दिखाता है। लेकिन ORION अपनी आंखें बंद कर लेता है क्योंकि उसे बहुत ही ज्यादा डर लग रहा होता है।
और अंधेरा उसे आंखें खोलने का बोलता है। तभी ORION नीचे गिर जाता है। ये देखकर अंधेरा भी थोड़ा डर जाता है और फटाक से नीचे जाकर ORION को नीचे गिरने से बचा लेता है। और फिर ORION Andhere से बोलता है, अभी मैं मर जाता तो क्या होता है, तुमने मुझे नीचे गिरा दिया। और फिर अंधेरा ORION को और भी रात के फरिश्तों से मिलाने ले जाता है, जो कि Andhere के दोस्त ही होते हैं। और Andhere के सभी दोस्त इस लड़के को देखकर चौंक जाते हैं और बोलते हैं, ये तो वही लड़का है जो सबसे ज्यादा Darta है। और यह सभी रात के फरिश्ते मिलकर Andhere को डांटने लगते हैं कि तुम इस बच्चे को यहाँ पर क्यों लेकर आए। ये सभी रात के फरिश्ते अपना अपना काम करने के लिए चले जाते हैं।
और अंधेरा ORION को इन सभी फरिश्तों के काम दिखाने ले जाता है कि यह सभी फरिश्ते कैसे काम करते हैं। ORION सबसे पहले निंदिया को दिखाता है। निंदिया एक अंकल को तकिए से मुंह दबाकर सुला रही होती है।
ये देखकर ORION समझता है कि यह तो अंकल को मार डालेगी और अंधेरा बोलता है कि तुम घबराओ मत, निंदिया को अपना काम बहुत अच्छे तरीके से आता है। और दूसरे घर में निंदिया एक बच्चे को सुलाने जाती है और निंदिया एक हथौड़ा निकालकर बच्चों में करने वाली होती है। तभी ORION जोर से चिल्ला देता है कि ऐसा मत करो, वो मर जाएगा। तभी निंदिया बाहर आती है और Andhere से बोलती है कि Andhere, तुम इस बच्चे को यहाँ क्यों लेकर आए, यह ऐसी चपड़ चपड़ करेगा तो मैं मेरा काम कैसे करूंगी। और ORION इस निंदिया से बोलता है कि तुम काम नहीं बल्कि काम तमाम कर रही थी, तकिए से दादा को मार दिया और बच्चे को हथौड़े से मारना चाहती थी।
और फिर अंधेरा ORION को जागरण का काम दिखने लाता है। जागरण का काम है जिस भी व्यक्ति का काम अधूरा है उसे जगा कर उसका काम करवाना।
और जागरण किसी भी व्यक्ति के कान में जाकर कुछ बोलता है तो वो जाग जाता है। और यह है चुप्पी, इसका काम है दुनिया में कहीं पर भी चल रहे लड़ाई झगड़े की मेन टॉपिक को अपने अंदर खींचकर उसे समाप्त कर देना और सभी को अच्छी सी नींद सुला देना। और यह है डरावनी आवाज, जो कि बहुत ही भयानक डरावनी आवाज निकाल निकाल कर छोटे छोटे बच्चों को डराती है। और यह सपना ये किसी भी व्यक्ति के दिमाग में घुसकर उसे सपने दिखाने का काम करती है। और यहाँ पर आकर ORION को भी अपना सपना याद आता है और वो बोलता है कि मुझे भी एक ऐसा ही सपना आ रहा था, वो काम लगता है ये सपना ही कर रही थी, लेकिन उस सपने में मेरी बहुत ज्यादा इंसल्ट हो रही थी। और अचानक से मैं एक डेंटल्स बेड पर जाकर बैठ गया। तभी इस लड़की के सपने में भी चेंजिंग होने लगते हैं, क्योंकि ORION सपने में आकर बहुत कुछ अलग अलग सोचने लगता है, इसलिए इस लड़की का सपना चेंज होने लगता है। तभी ORION अपने क्लासमेट लीची पनीची के बारे में सोचने लगता है। तभी यहाँ पर लीची पनीची आ जाता है और वो इन सभी को मारने की कोशिश करता है और लीची पनीची Andhere और sapna को एक लॉकर में लॉक कर देता है।
और तभी ORION एक गेट के बारे में सोचता है जिसमें सारा कुछ सामान्य लगता है।
और यह गेट यहाँ का सब कुछ खींच लेता है और अंधेरा जैसे तैसे ORION को बचाता है और इस लड़की के सपने से बाहर निकालता है। और फिर बाहर आकर ORION Andhere से बोलता है कि मैं अपने डर पर काबू नहीं कर पाया, मुझे माफ कर दो।
लेकिन अंधेरा ORION से बोलना है कि तुम अपने डर पर काबू कर सकते हो और तुमने करा भी है। अंधेरा बोलता है कि मुझे एक बात बताओ, क्या तुम मुझसे अभी भी डरते हो?
तभी ORION बोलता है कि नहीं, अब मैं तुमसे नहीं Darta. और ORION बहुत ज्यादा खुश हो जाता है क्योंकि अब वो नहीं Darta किसी से।
और फिर ORION सभी रात के फरिश्तों के साथ मिलकर उनके काम में हाथ बटाता है।
वो भी सभी को सुलाने में मदद करता है, सभी की लड़ाई शांत करवाने में मदद करता है और सभी को खतरनाक आवाज निकालकर डराने में भी मदद करता है। तभी ORION और Andhere को एक बच्चे की रोने की आवाज आती है, जो कि अपनी मम्मी से बोल रहा था कि मम्मी मैं बहुत ज्यादा डर गया था, मुझे अंधेरा बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ये सुनकर अंधेरा बहुत ही ज्यादा उदास हो जाता है। उसे बहुत बुरा लगता है जब कोई उसे बोलता है कि अंधेरा बच्चों को डराता है।
और फिर इन लोगों की तरफ उजाला बहुत ज्यादा तेजी से आ रहा होता है। ये देखकर ORION इसे पूछता है कि यह कौन है। जागरण बोलता है यह उजाला है, Andhere का दुश्मन। ये देखकर अंधेरा बोलता है कि मैं अपनी तारीफ खुद नहीं करता, यह उजाला तो अपनी तारीफ खुद ही करता रहता है। और फिर उजाला Andhere से बोलता है क्या यार Andhere, तुम अपनी गलतियों को छुपाने के लिए मुझे बुरा भला क्यों बोलते हो,
मैं हर रोज दुनिया में एक नई उम्मीद की किरण लेकर आता हूँ।
इसलिए मुझे सब लोग पसंद करते हैं। ये सुनकर अंधेरा और उसके साथी यहाँ से चले जाते हैं। और दूसरे दिन अंधेरा और उसके साथी फिर से काम पर लग जाते हैं। और यह सभी लोग इस Andhere घर में जा रहे होते हैं, लेकिन ORION Andhere को देखकर बहुत ज्यादा डर जाता है और वो इस घर में नहीं जाता और सभी को बताता है कि मैं किसी से नहीं डर रहा हूँ, लेकिन तुम सभी लोग अमर हो, तुम्हें कुछ नहीं होगा। अगर मैं गिर गया और मर गया तो मैं तो मर ही जाऊंगा ना। फिर sapna ORION से बोलती है कि बेटा डरो मत, तुम्हें कुछ नहीं होगा। फिर ORION बोलता है कि मुझे Andhere से ज्यादा उजाला पसंद है क्योंकि वो अच्छा है, क्योंकि उजाले में शोर शराबा होता है, चिल्लाने की आवाज, मशीनों की आवाज, एक तालमेल होता है जिससे मुझे बहुत अच्छा लगता है। लेकिन Andhere में सब कुछ सुनसान होता है और डरावनी आवाज आती है जिससे मुझे बहुत डर लगता है और मुझे कुछ भी हो सकता है Andhere में। और यह सब अंधेरा सुन लेता है और उसे बहुत बुरा लगता है, वो बहुत ज्यादा उदास हो जाता है। तभी यहाँ पर उजाला भी आने लगता है और फिर यह सभी लोग अपने अपने घर चले जाते हैं। और अंधेरा ORION को उसके घर छोड़ने जा रहा होता है और Andhere की सारी टीम अपना फैसला कर लेती है कि वो अब उजाले के साथ रहेंगे, Andhere के साथ नहीं। और फिर अंधेरा अपनी टीम से बोलता है कि दोस्तों मैं Andhere को अकेला कैसे संभालूंगा, हम सब लोग टीम है, हमें मिलकर काम करना होगा, हम सब लोग दोस्त हैं यार। लेकिन Andhere की टीम ये सब नहीं सुनती है, वो उजाले के साथ काम करना चाहते हैं। और फिर अंधेरा ORION को लेकर यहाँ पर आ जाता है। ORION से अंधेरा बोलता है कि अब कोई मुझे पसंद ही नहीं करता तो मेरा इस दुनिया में रहने का मतलब ही क्या है। थोड़ी देर बाद उजाला आता ही होगा, मैं उसके उजाले में गायब हो जाऊंगा और इस दुनिया से हमेशा के लिए चला जाऊंगा। लेकिन ORION Andhere से बोलता है तुम बहुत अच्छे हो, तुम ऐसा नहीं कर सकते। तभी उजाला यहाँ पर आ जाता है। उजाला दूर से ही Andhere को देखकर बोलता है Andhere भाई तुम यहाँ से जाओ यार, नहीं तो तुम मर जाओगे। और अंधेरा बोलता है मुझे इस दुनिया में नहीं रहना। तो उजाला बोलता है यार मैं तुम्हारे लिए ज्यादा देर नहीं रोक सकता, नहीं तो अर्थ पर अनर्थ हो जाएगा। इसलिए उजाला उसके ऊपर से गुजर जाता है और अंधेरा यहीं पर गायब हो जाता है और मर जाता है। और फिर कुछ दिनों के बाद धरती पर सब कुछ उल्टा पुल्टा होने लगता है क्योंकि धरती पर रात नहीं हो रही होती है, जिस वजह से बड़े बड़े शहरों में ट्रैफिक जाम हो चुका है। कई लोग सो रहे हैं, कई लोग जाग रहे हैं, कई लोग पागल हो चुके हैं, कई लोग आपस में ही लड़ रहे हैं। ये देखकर उजाला खुद परेशान है। ये देखकर रात के फरिश्ते भी बहुत परेशान है कि अगर अंधेरा नहीं है तो अब क्या होगा है। तभी भविष्य से ORION की बेटी यहाँ पर आती है और ORION को बताती है कि आपकी कहानी का अंत इतना खराब नहीं हो सकता। और फिर ORION बोलता है लेकिन अंधेरा तो मर चुका है, अब वो वापस कैसे आएगा। तभी यह छोटी बच्ची बोलती है कि ORION अभी अंधेरा मारा नहीं है, वो जीवित है तुम्हारी यादों में। हम सभी मिलकर Andhere को वापस जिंदा करेंगे और सारी दुनिया को फिर से ठीक कर देंगे और तुम्हारी यादों तक कोई पहुँच सकता है तो वो है sapna. और फिर सभी लोग Andhere को जीवित करने के लिए रेडी हो जाते हैं। निंदिया ORION को तकिया देती है और उसे गहरी नींद में सुला देती है और sapna और ये लड़की ORION के सपनों में चली जाती है और sapna ORION को वही sapna दिखाती है जिस दिन अंधेरा और ORION पहली बार मिले थे।
तभी यहाँ पर अंधेरा आ जाता है और ORION Andhere को देखकर बहुत ज्यादा खुश हो जाता है। तभी Andhere के पीछे एक ब्लैक होल खुल जाता है और अंधेरा उसे ब्लैक होल में गिर जाता है। ब्लैक होल घर के हर सामान को अपने अंदर खींच रहा होता है और ORION भी इस ब्लैक होल में गिरने ही वाला होता है। तभी यह लड़की ORION का हाथ पकड़कर उसे बचा लेती है और अंधेरा इस ब्लैक होल की तरफ खींचता ही चला जा रहा था। और फिर ये लड़की ORION को मोटिवेट करती है और मोटिवेट होते ही ORION Andhere को बचाने के लिए अपने पीछे रस्सी बांधकर कूद जाता है और ORION Andhere के पास आकर उसे रस्सी से बांधकर ऊपर जाने का बोलता है। तभी रस्सी बीच से टूटने लगती है और ये लड़की सपने से बोलती है कि यह रस्सी नहीं टिक पाएगी, कुछ और सोचो। ये देखकर sapna ORION के सपने से बाहर निकल आती है और यहाँ पर आकर sapna सभी से बोलती है कि हमें उन दोनों को अभी उठाना होगा, अगर वह नहीं उठे तो उनके टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे और वह मर जाएंगे। ये सुनकर जागरण फटाक से ORION को उठाने के लिए अपनी कोशिश करने लगता है और इधर ORION और Andhere को लगता है शायद इन दोनों का अंत आ चुका है, इसलिए ये दोनों आखिरी बार एक दूसरे को अलविदा बोलते हैं। वो एक दूसरे से सॉरी भी बोलते हैं और गले मिलते हैं। तभी यह रस्सी टूट जाती है और यह ब्लैक होल की तरफ बढ़ने लगते हैं और अंधेरा ब्लैक होल से कटने लगता है। और इधर पर ORION को उठाने की पूरी कोशिश की जा रही थी लेकिन वो उठ ही नहीं रहा होता है और इधर पर अंधेरा पूरा ब्लैक होल में जा चुका है और ORION भी थोड़ा ही बच्चा होता है। तभी ORION नींद से जाग जाता है और अंधेरा फटाक से ORION के सपने से बाहर आ जाता है और वह बच जाता है और अंधेरा चारों तरफ अपना अंधेरा फैलने लगता है। ये देखकर यह सभी लोग खुश हो जाते हैं और पृथ्वी पर सब कुछ फिर से ठीक होने लगता है। सभी जानवर बाहर निकलने लगते हैं और पृथ्वी का सारा संतुलन फिर से स्थिर हो जाता है और अंधेरा पूरी दुनिया में अंधेरा फिर से फैला देता है। और फिर अंधेरा ORION को उसके घर छोड़ने आता है और ORION Andhere से गले मिलकर अलविदा कहता है क्योंकि अब अंधेरा ORION से बहुत कम मिलेगा, यानी शायद ही मिल पाए। तो यार ORION का कुछ इस प्रकार सारा डर दूर हो जाता है और ORION अपनी लाइफ बड़ी अच्छे से जीता है निडर होकर। तो आज की कहानी बस यही थी, मिलते हैं एक और नई कहानी के साथ किसी और दिन। तब तक के लिए take care and bye bye. Like and subscribe जरूर करके जाना।